Hello friends, welcome to my YouTube channel ViaNet Health. मैं हूं आपके साथ भव्या। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शहतूत के फ़ायदों के बारे में। शहतूत को हम इंग्लिश में mulberries के नाम से भी जानते हैं। Garmiyo me सबसे ज़्यादा बिकने वाला शहतूत हमारी त्वचा और हमारी हेल्दी बॉडी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको शहतूत के ऐसे ही कुछ Beauty Benefits के बारे में बताऊंगी। तो आइए देखते हैं क्या है वो Beauty Benefits जो आपके चेहरे को और ग्लोइंग बनाएंगे। शहतूत के अंदर iron, calcium, vitamin A, vitamin B, vitamin C ये सभी पदार्थ काफ़ी अच्छी मात्रा में उपलब्ध होते हैं। तो अगर आप भी शहतूत का सेवन डेली करेंगे तो इससे आपकी बॉडी और भी फिट और ग्लोइंग रहेगी। अगर आपको भी अपनी Beauty को और निखारना है तो आपको इन गर्मियों शहतूत को ज़रूर खाना चाहिए, क्योंकि शहतूत के अंदर ऐसे गुण होते हैं जो आपकी इनर Beauty को और भी खूबसूरत बनाता है। तो आइए देखते हैं और क्या-क्या फ़ायदे हैं इस छोटे से शहतूत के। बेनिफिट नंबर वन, झुर्रियों को दूर करें। अगर आप भी इन गर्मियों mulberries का जूस पिएंगे तो इससे आपके चेहरे की झुर्रियाँ हमेशा के लिए गायब हो जाएगी, क्योंकि शहतूत के अंदर ऐसे विटामिन्स और प्रोटीन्स होते हैं जो आपके फेस को और ग्लोइंग बनाता है। और अगर आपके चेहरे पर भी रिंकल्स और डार्क स्पॉट्स हैं तो उनको दूर करने में भी शहतूत काफ़ी अच्छा काम करता है। बेनिफिट नंबर टू, दाग धब्बे हटाएं। अगर आपको भी अपने चेहरे के डार्क स्पॉट्स को रिमूव करना है तो आपको शहतूत का सेवन डेली करना चाहिए, क्योंकि शहतूत के अंदर एक ऐसा लिक्विड टोनर होता है जो आपकी स्किन के डेड सेल्स को रिमूव करता है। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो उसके ऑयल को एक्सट्रैक्ट करने में भी शहतूत काफ़ी अच्छा काम करता है। तो इन गर्मियों शहतूत जितना हो सके उतना खाइए और अपने फेस के डार्क स्पॉट्स को दूर कीजिए। Benefit number three, skin problems. अगर आपको भी स्किन रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो ऐसे में शहतूत काफ़ी अच्छा और बेनिफिशियल काम करता है। तो शहतूत की कुछ पत्तियों को लेकर गर्म पानी में आधे घंटे तक उबालिए, फिर इस पानी का जो रस निकल जाता है इसको अपने फेस और नेक पर अप्लाई कीजिए। अगर आपके फेस पर भी कोई जले कटे का या फिर बर्न का निशान है तो वो हमेशा के लिए गायब हो जाता है, क्योंकि शहतूत के अंदर ऐसे क्लींजिंग गुण होते हैं जो आपके फेस को डीपली क्लीन करता है। बेनिफिट नंबर फोर, For dry and sensitive skin. तो mulberries का यूज़ आपकी स्किन की ड्राइनेस और सेंसिटिविटी को कम करने में भी काफ़ी यूज़ होता है। तो अगर आपकी स्किन भी ड्राई रहती है तो आपको शहतूत का इस्तेमाल डेली करना चाहिए। तो शहतूत की कुछ पत्तियों को अच्छे से उबाल कर उसके अंदर आप नारियल या फिर कैस्टर ऑयल को डाल सकते हैं। तो शहतूत की कुछ पत्तियों को गर्म पानी में उबाल कर उसके अंदर आप कुछ बूंदे नारियल तेल या फिर जैतून के तेल की डाल सकते हैं। फिर इस लोशन को आप डेली अपने फेस पर रात को अप्लाई कीजिए। शहतूत का रस आपके फेस की ड्राइनेस को कम करता है। तो अगर आपकी स्किन ज़्यादा सेंसिटिव है तो उसकी सेंसिटिविटी को कम करने में भी काफ़ी मदद करता है। Benefit number five, for soft skin. अगर आपको भी अपनी स्किन को सॉफ्ट और अच्छा बनाना है तो आपको शहतूत की पत्तियों का गाढ़ा पेस्ट अपने फेस पर अप्लाई करना चाहिए। तो शहतूत की पत्तियों को जब आप मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे तो इसका ग्रीन कलर का रस निकलता है। तो डेली रात को सोने से पहले इस रस को अपने फेस पर अच्छे से मसाज करते हुए अप्लाई कीजिए। फिर थोड़ी देर बाद इस पैक को फ्रेश वाटर से साफ कर लीजिए। फिर आप सुबह जब उठेंगे तो आप खुद नोटिस करेंगे कि आपकी स्किन सॉफ्ट और मुलायम हो गई है, क्योंकि शहतूत आपके स्किन के डेड पोर्स को खोलता है और आपकी स्किन को अंदर से नरम करता है। तो यह सब थे शहतूत से होने वाले Beauty Benefits. तो अगर आपको भी इन Garmiyo अपनी स्किन को और sundar banana है तो इन टिप्स को ज़रूर फॉलो कीजिए और शहतूत का सेवन ज़रूर कीजिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही और हेल्दी वीडियोस लेकर मैं फिर आऊँगी। तब तक आप अच्छा खाइए और स्वस्थ बने रहिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। And please do not forget to subscribe my channel ViaNet Health. For more videos you can download my Android app Health Tips videos on your smartphone. Till then, eat healthy and stay fit. Thank you.